एक टीचर होने के नाते हमें रोज बहुत सारी चीजों से रूबरू होना पड़ता है जैसे कि बहुत सारे मासूम बच्चे जिनकी जिनकी छमताओं का मंदाजा शायद नहीं लगा सकते हैं कभी एसा ही वाक्या मेरे साथ एक नहीं दो या तीन ऐसे वाक्यों जो कि मेरे दिल कई को बहुत चूप हैं वही आपके आपके शेर करना चालता है सबसे पहली बात है कि मैं अपको अपनी कलास का में अपनी कलास का आपको ठोड़ बैक्ग्राउंड बताना चाता हूँ मेरी कलास में कुछ ऐसे बच्चे है जो की प्राईमरी स्कूल सा आई हुए है और इन लोगों के साथ में काम करना है काफी मुश्किल है क्योंकि ये लोगों का घर से भी कोई सपोर्ट नहीं है, जातने इनके पेरेंट्स डेली वेजेस, लेवर हैं जो की फेक्ट्रीज में काम करते हैं, और वो बच्चों पर शायद इतना ध्यान नहीं दे पाते हैं, तो हम उनके साथ में काम कर रहे थें, और धीर-धीरे बहुत वो इंप्रूव कर रहे है, लेकिन नुट たभी मेरे क्लास में चार बच्ची ऐसे थे, जिनके साथ में हिंदी पढ़ने लिखने को लेकर काफी दिक्कत थी, वो पढ़ नहीं पाते थे, लिख नहीं पाते थे, तो और वो शायद दूसरे बच्चों को ऐसा करते हो, देखते थे, तो उससे उनको शायद लगता था कि हम काफी कम है, तो इसका प्रभाव उनके प्रदर्शन पर भी पढ़ता था, वो कम बोलते थे, क्लास में चुप रहते थे, तो मेरे को लगा कि मैं एक साइन्स टीचर होने के नाते ऐसा क्या कर सकता हूं, कि इनको भी सब लोगों के बरावर एक्वेल चांस मिले पढ़ने और सीखने का, तो उसके लिए मैंने कुछ काफी विचा जानवरों को अलग अलग बात की, तब मेरे को खाली एक ही प्रावबलम नज़र आई, मेरे को यह नहीं लगा कि वो बच्चे सीख सकते हैं, मेरे को लगा बच्चे सीख सिख सकते हैं, लेकिल उनको सीखने के लिए उस एन्वारमेंन्में लाने के लिए उनको confidence देना तो इसी के नाते मैंने कुछ activity सोची मेरा उस टाइम पर एनिमल्स habitat चल ला था कि एनिमल्स का जानवरों का निवास स्थान तो उसमें बच्चों से बात करने के बाद discussion करने के बाद काफी कुछ बच्चों के समझ में आ गया था लेकिन मैं उन बच्चों का assessment की तरह करना चाहत तो उस relation को बनाने के लिए मैंने बहुत काम किया मैंने cartoon भी देखे ताकि मैं उनसे बात कर सकूं उस cartoon के ओपर बातचीत की शुरुआत कर सकूं मैं उनके साथ खेला भी जिससे कि वो खेल के थूरू इम उससे बात करना सीखे और ये प्रियास कामियाब भी हुए अब वो मे प्रियास कर सकता हूं लेकिन मैं अगर उनसे लिखने और पढ़ने की बात करता जो कि आजकल हमारे विद्यालियों में एक मात्र असेस्मेंट का टूल है कि लिखना आप एक टेस्ट पेपर दे दीजिए और उसे लिख कर हम असेस्मेंट करते हैं तो उसमें शायद वो उतन चल के जाएं अगर मुझे लग नहीं आता है तो अभी मुझे कोई वो क्लास से पढ़ना की जानवर थे और पूरी जानवर ते हुए और पूरी क्लास को मैं अपणरे लेकर आया है मैंने अचाड़ों अर्में कि मैं अलग तो इनको कही एसा न लगे को ध्यान में रखते हुए मैंने सारे बच्चों से ही वह activity कर आई जिससे कि उन्हें लगे कि मैं भी class का हिस्सा हूँ मुझे class से अलग नहीं क्या जा रहा है अगर मुझे लिखना पढ़ना नहीं आता है तो अभी मुझे कोई को आफ लग नहीं कर रहे है तो मैंने उनको बिठाया और मेरा मेलरी फोकस उन चार बच्चों पर ही था क्योंकि और बच्चे जो थे वो वर्कशीट में और लिख पढ़का कर सकते थे तो अब हमने शुरुवात किया सबसे पहले देव बेरागी आया देव बेरागी ने एक चित उठाई और उसमें मैंने थोड़ा उनको इंस्ट्रक्शन दिये थे कि और नमबर एक पर मैंने एक जमीन का चितर बना दिया था जो की इंडिकेट करता था थल चार के लिए नवर दो पर मैंने एक पानी का चितर बना दिया था जो इंडिकेट करता था जलचर के लिए नंबर ठी पर ऐसी बादल बनाया और चार पर एक जमीन और पानी का चितर बनाया जो कि क्रम्शे नपचर और उभेचर को इंडिकेट करते थे और साथ में दिवार तो आमेने 1-2-3-4 की चित चिप दी जिसका मतल इस जगह पर लिखने और पढदने की जो कपोटैंसी है जो कौशल है उसका सबसे कम यूज हो रहा था लेकिन मेरा मकसद यहाँ पर लिखना और पढदना देखना नहीं था मेरा मकसद है कि जो मैं बच्चों को पढ़ाया क्या वो ठोसमज में करता है उसने उठाया उसने अपना चित्र देखा उसके चित्र में जो आया उसने जाактер वह उससे बहुत पर खड़ा हो गया फिर दूसरे नमब़र पर राजकुमार आया उसने भी ऐसे ही कहा देखा और समझ और मुझे इतना अच्छा लगा उन दोनों के बाद कि मेरे को बहुत अच्छा लगा कि हम लोग क्या समझते हैं और बच्चे कितना कुछ कर सकते हैं और मुझे अपने उपर भी थोड़ा गर्व हुआ कि हा यार तुम में सही अक्टिविटी ली है उसके बाद हमने तीसरे नंबर पर नेहा सीन आई और वो भी जाकर सीधा उसे बिल्कुल सही तरीके से अपने चित उठाई और जो जानवर उसकी चितना आया था उस जगह पर जाकर खड़ी हो गए नंबर चार पर अनीता आई अनीता एक सबसे ज़्यादा उसमें इन तीनों मेरे को लगता था वो बिल्कुल बात ही नहीं करती है बाकी तीनों तो बहुत बात भी करते थे लेकिन वह क्लास में चुप रहती थी उसने एक चित उठाई और उसको काफी देखती रही फिर मैंने पूछा इसमें पता चला आपको क्या है यह तो उसने बोला कि हाँ पता चला मेरे को तो उसने उस मचली को बोला कि यह कच्छुआ है तो मैंने का अच्छे ठीक है चलो कच्छुआ है लेकिन यह रहता कहां पर है तो उसने बोला कि पानी में रहता ह तो मैंने का अच्छा ठीक है चलो पानी में रहता है तुमने बीख सही बताया है उस चीज के लिए मैंने उसका appreciation किया तुमने एप्रिशेट किया उसने जो नहीं किया उसके लिए उसको कर्स करना चाहिए ता मेरे को यह सोचते हुए मैंने सोचा ही नहीं जो उसने किया है वो चीज अप्रिशियेट करनी तो मैंने उसको का कि तुमने बहुत अच्छा किया है और तुम आगे कर सकती हो ऐसा करके मैंने उसको इसमें प्रोसेस ज्यादा इंपोर्टेंट है जिसमें बच्चे इन्वाल्व होकर उस चीज की तरफ सीखने की तरफ बढ़ रहे हैं, ना कि सीख जाना, तो कि सीखना एक ऐसी प्रोसेस है जो की चलती रहती है, तो इस इंसिडेंट को मैं आप से शेयर करना चाता था और यही बात कह झाल झाल